अस्सलाम वालेकुम। आइए बेटा, आज हम एक और सेशन लेते हैं वेक्टर्स पे। तो प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस भी किए, डायरेक्शन रेशोज, डायरेक्शन कोसाइंस भी हम लोगों ने पढ़े, angle between the two vectors वो भी देखा। आज के सेशन में बेटा हम पहले, आज के सेशन में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, हम स्टार्ट करेंगे बेटा आज का सेशन बहुत important topic projection, very very important topic projection. ठीक, तो क्या है ये प्रोजेक्शन, आइए देखते हैं, आइए देखते हैं। देखिए बेटा इधर मैं एक वेक्टर और दो वेक्टर्स यानी दो वेक्टर्स में मिलाता हूं। ये मान के चलते हैं वेक्टर ए है और ये मान के चलते हैं वेक्टर बी है और ये दोनों का बिल्कुल टेल है। तो यहां पे मैं मानता हूं इनके बीच में एंगल है थीटा, करेक्ट। देखिए, अ, अगर मैं बात करूं, मैं यहां पे ओ लिखूं, यहां पे ए लिखूं, यहां पे बी लिखूं, ठीक है, चलो ठीक है, यहां पे बी लिखते हैं, करेक्ट। तो देखा जाएगा ओ ए जो है ये वेक्टर ए है और मैग्नीट्यूड या ओ ए की मैं अगर दूरी देखूं वो आएगा मैग्नीट्यूड ऑफ ए, और ओ बी की दूरी अगर मैं देखूं वो आएगा मैग्नीट्यूड ऑफ बी। इतना आप जानते हैं, पढ़ा भी है, ये बहुत आसान है। तो मैं यहां पे लिखने जा रहा हूं, मैं यहां पे लिखने जा रहा हूं, यहां पे मैं लिखूंगा प्रोजेक्शन ऑफ ए यानी vector A on vector B, या आप ऐसे भी इसको लिख सकते हैं projection of A along B, projection of A on vector B बोलो या projection of A along B बोलो, ये दोनों चीजें जो बेटा हैं ये सेम है, राइट। अब गौर से देखिएगा मैं यहां पे क्या बोलूंगा, नजर रखिए। जैसे आप देखते हैं ये परछाई, परछाई की मैं बात करूं, मैं वो भी यहां पे आपको बता सकता हूं वैसे भी उस फॉर्मेट में भी। ये देखिए ये ए वेक्टर है तो मैं यहां से इस पे परपेंडिकुलर डालूंगा, यहाँ की ये दूरी जो है ना, यहाँ से यहाँ तक आप देखिए, ये मैं मान के चलता हूँ ओ एम, ये एम पॉइंट मैं यहाँ पे लेता हूँ, तो ओ एम जो है ना, ओ एम, यही आपको आएगी ए की प्रोजेक्शन, ये देखिए ए की प्रोजेक्शन बी पे। So this distance, this is on B, ये बी पे है ना, तो यही आएगा projection of A, A on B, projection of A on B. तो मुझे लगता है अब आप इजीली बता सकते हैं सर ये क्या आएगा। देखिए ये लेंथ आपको पता है ओ ए है ना, ओ ए आपको पता है, that is magnitude of A, या आप सीधे इसको ए भी लिख सकते हैं और इसको सीधे बी भी लिख सकते हैं विदाउट एरोहेड। अब देखिए बेटा, अगर मैं यहाँ पे बोलूं projection of A on B क्या आएगा, या projection of A, A vector की प्रोजेक्शन बी पे क्या आएगी, तो आपको देखना है कि ये जो है इसकी परछाई यहाँ तक इस बी के ऊपर क्या आएगी, वो ओ से लेकर एम तक है, तो सिंपल हमारा आंसर है O M, simple, this is it, बस और कुछ नहीं, ओ एम। अब मुझे ये ओ एम निकालना है, ये ओ एम आएगा क्या, ये ओ एम आएगा क्या, यानी ये लेंथ कितनी आएगी ओ से लेकर एम तक। तो अगर आप खुद देख रहे हैं, आपके लिए मैं इसको ऐसे बनाता हूँ, ये आपका थीटा है, ये ओ है, ये एम है, इजंट it. तो ये जो दूरी है ये ए है, यानी मैग्नीट्यूड ऑफ ए, ओ से लेकर एम तक निकालना है, ओ से लेकर बी तक की जो दूरी है वो मैग्नीट्यूड ऑफ बी है, करेक्ट है ना बेटा। आपको ओ एम निकालना है, अगर आप इस ट्रायंगल में निकालेंगे कॉस थीटा, because मुझे ओ एम चाहिए, मुझे ए एम नहीं चाहिए, मुझे ओ एम चाहिए, तो कॉस थीटा हमारा आएगा, बता दो आप ही कितना, तो कॉस थीटा हमारा आएगा O M divided by O A, base by hypotenuse. तो कॉस थीटा बेटा हमें आएगा, ओ एम तो हमें निकालना है और ओ ए की दूरी जो है that is a, तो A means magnitude of A, right. जरा ओ एम खुद आप देखिए, ओ एम क्रॉस करके यहाँ पे आएगा हमारा, ओ एम आएगा ए कॉस थीटा, सिंपल, ये आएगा हमारा A cos theta. This is the projection of A on B. जरा कितने बच्चों ने अब याद रखा, आप खुद मुझे बता दीजिए, ए की प्रोजेक्शन बी के ऊपर बतानी है, तो जिस वेक्टर की प्रोजेक्शन जिस वेक्टर के ऊपर बतानी होगी, पहले उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड जिसका आपको बोलना है, फिर आएगा cos of theta, and theta is angle between है, तो आपको पता ही है थीटा क्या है, ये है आपका ए और बी के बीच में angle, theta is the angle between A and B. कितना बेटा सिंपल है, कितना सिंपल है। बाकी जो आपने डॉट प्रोडक्ट पढ़ा है, अब आप इस फॉर्मूला को कितना भी खींचो, कितना भी चेंज करो, you can do that. But सबसे बड़ी बात है, what is the projection of A on B. अगर आप मैं बोलूँगा what will be the projection of B on A, B on A, तो बी से लेकर ए तक, तो वो सीधे आएगा ना mod of B cos of theta. तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, नजर रखिए। हाँ, एक और बात मैं यहाँ पे बोलूँगा, ये दूरी बेटा मैंने आपको बता दी ना, ये दूरी, ये दूरी है ना, ये ओ एम है। What is this O M?
Mod of A cos of theta. अगर आपको ए एम निकालना होगा ये दूरी, वो आएगा ना mod of A sine of theta. आपने फिजिक्स में पढ़ा भी है vertical component, horizontal component, horizontal में कॉस का इंपैक्ट, वर्टिकल में साइन का इंपैक्ट, हाइपोटेनस के साथ ले लो। अरे बेटा यही तो है ना, अगर आप इस ट्रायंगल में साइन ऑफ थीटा लेते तो साइन ऑफ थीटा आपको क्या आता, वो आता ना आपका A M divided by O A, right. तो ओ ए ये ए वेक्टर है, तो ए एम निकालने का जरिया था ना सीधे magnitude of A sine of theta. तो मैं ये बोलूंगा ये जो है this is magnitude of A sine of theta and this one यहां से यहां तक जो ये है this is magnitude of A cos of theta, because मैं इस वक्त प्रोजेक्शन ए की दिखा रहा हूं। क्या सभी बच्चों को समझ अब आ गया? क्या सभी बच्चों को समझ आ गया? अगर मैं इस चीज को ऐसे बोलूं तो गलत नहीं होगा, ये आपका और ये आपका वेक्टर, करेक्ट। तो ये वे-, ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, तो आसान लफ्जों में ये इनके बीच में थीटा है, करेक्ट बेटा। तो देखो कितना आसान है। अगर मैं दो बातें यहां पे बोलूंगा आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। मैं बोलूंगा projection of A on B, theta is angle between A and B, वो तो आपको पता ही है। और यहां पे मैं बोलूंगा projection of B on A. देखो कितना आसान है, कितना आसान है। जरा आप ही बेटा मुझे बता दो, पहले केस में मैंने आपको बता दिया किसका प्रोजेक्शन, ए का ऑन बी, तो सीधे मैग्नीट्यूड ऑफ ए और कुछ नहीं, ए और बी के बीच में जो एंगल है उसका कॉस, कॉस ऑफ थीटा। हाँ, अब मेरा बच्चा बोलेगा सर इसको मैं और किस किस फॉर्मूला से लिख सकता हूं। Now it is up to you, आप ये कैसे लिखेंगे। ऐसे इसमें क्या आएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ बी, आप इतना ही याद रखिए, और ये आएगा cos of theta, theta is angle between A and B, correct. अगर आप देखेंगे इस फिगर को देखकर मैं ऐसे भी बता सकता हूं कि ये यहां से आएगा तो this is your O, this is your M, so this is actually the O M. और ऐसे अगर मैं इसमें परपेंडिकुलर डालूंगा थोड़ा खींच के तो वो आपका ओ एन होगा, that will be the projection on that, correct. अब आप ही बेटा मुझे बता दीजिए, ये तो आपको पता ही है ना, इसमें तो कोई दो राय नहीं है ना, magnitude of A, magnitude of B, cos of theta, ये तो बेसिक डेफिनेशन है ना डॉट प्रोडक्ट की। तो इसमें A dot B divided by magnitude of A magnitude of B आपको देगा ना कॉस ऑफ थीटा, राइट ना। सीधी सी बात ये तो आपको पता ही है। या ये चीज भी तो आपको पता ही है कि अगर आपको ए वेक्टर लिखना पड़ेगा और उसको डिवाइड आप करेंगे उसके मैग्नीट्यूड से, वो आपको देता है यूनिट वेक्टर, ये भी बेटा आपको पता है। ये चीजें मैं अब लिख सकता हूं यहां पे, मैं डिफरेंट फॉर्मेट्स बेटा यहां पे लिख सकता हूं। जैसे मेरे पास ये है, ये तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए आएगा, राइट, बता दो कॉस थीटा की जगह मैं क्या लिख सकता हूं? अगर मैं कॉस थीटा की बात यहां पे करूंगा तो मैं कॉस थीटा पे यहां पे लिख सकता हूं ना, जरा बता दो क्या मैं लिख सकता हूं, A dot B divided by magnitude of A magnitude of B. और मुझे पूरी उम्मीद है कि हर किसी बच्चे को समझ आ गया। अब ये डिफरेंट तरीके हैं लिखने के। अब आपका, आप ऐसे भी बोल सकते हैं, क्या सर हम यहां पे मैग्नीट्यूड ए मैग्नीट्यूड ए काट सकते हैं? हाँ, क्यों नहीं काट सकते हैं। तो आप ये फॉर्मूला भी लिख सकते हैं, तो आप बेटा ये फॉर्मूला भी लिख सकते हैं। जरा बता दो क्या फॉर्मूला हम लिख सकते हैं। अगर ए भी गिवन बी भी गिवन, आपको प्रोजेक्शन ऑफ ए बतानी है बी पे, ऊपर आएगा दोनों का डॉट और नीचे आएगा मैग्नीट्यूड ऑफ बी। अब आप देखो कितना आसान सा तरीका है, कितना आसान सा तरीका है। ए की प्रोजेक्शन बी पे, दोनों का डॉट किसके ऊपर, बी के ऊपर, नीचे उसका मैग्नीट्यूड। कोई बच्चा बोलेगा क्या सर मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, A vector sorry dot, A vector dot, नीचे मैग्नीट्यूड ऑफ बी है, ऊपर बी है, B vector divide by magnitude of, तो वो आएगा ना बी का यूनिट वेक्टर। हाँ जी, ये भी लिख सकते हैं। तो ये भी हो गया ना ए का डॉट बी के यूनिट वेक्टर के साथ, वही आएगी projection of A on B. जरा इसको बता दीजिए, इसको बेटा मेरा मैं लिख सकता हूं ना ऐसे, जरा बता दो क्या, ये तो मैग्नीट्यूड ऑफ बी आएगा, कॉस ऑफ थीटा आएगा ए डॉट बी, ये सिंपल मल्टीपल है, divided by magnitude of A magnitude of B. क्या मेरा बेटा मैं बी और बी को काट सकता हूं? हां, क्यों नहीं काट सकते हैं। और यहां पे मैं लिख सकता हूं, बता दो आप ही क्या, A dot B divided by magnitude of A, या कोई बच्चा ऐसे भी बोलेगा क्या सर मैं लिख सकता हूं B dot A divided by magnitude of A. अरे किसने रोका, डॉट तो कम्यूटेटिव है ही, डॉट तो कम्यूटेटिव है ही, तो आप क्यों नहीं लिख सकते? क्यों मैंने क्यों बी डॉट ए लिखा? Because projection of B on A, अभी जैसे मैंने आपको बोला दोनों का डॉट जिसके ऊपर उसका मैग्नीट्यूड, किसके ऊपर ए पे, तो उसका मैग्नीट्यूड तो लिख सकते हैं। और अगर मैं ए और ए को डिवाइड करूं तो ये ए कैप देगा और साथ में बी आएगा। I hope आपको हर कोई कहानी बेटा प्रोजेक्शन की अब समझ आ गई, प्रोजेक्शन की अब समझ आ गई। जरा मैं अपने बच्चे को ऐसे अगर बोलूं, अब आप मुझे बता दीजिए, मैं बोलूंगा प्रोजेक्शन ऑफ, हाँ जी, पी वेक्टर है ऑन क्यू वेक्टर, पी भी गिवन क्यू भी गिवन, तो आप बोलेंगे सर अब ये बड़ी बात नहीं है ना, पहले पी और क्यू का करेंगे डॉट, किया किसके ऊपर है, किसके ऊपर है, अरे ऊपर है ना क्यू के, तो नीचे आएगा magnitude of Q. That is it, so simple, so simple, सबसे इजी है। बस आपको ध्यान रखना है कि टीचर क्या बोल रहा है, कैसे समझा रहा है। अगर मैं बोलूं projection of A plus B on A minus B. अरे बहुत आसान है ना, बहुत आसान है ना। आप बोलेंगे सर इस वेक्टर का नाम हम लोग रखेंगे सी, इसका वेक्टर हम है ना नाम रखेंगे डी, तो इन दोनों का डॉट डिवाइड बाय इसका मैग्नीट्यूड। या अगर मैं डायरेक्टली बोलूं, अगर मैं डायरेक्टली बोलूं सर क्या ये ए प्लस बी का डॉट ए माइनस बी के साथ आएगा? अरे बिल्कुल सही आप कह रहे हैं। क्या जिसके ऊपर है उसका मैग्नीट्यूड आएगा? बराबर आप कह रहे हैं, आप कहां गलत कह रहे हैं, यही तो है। कितना आसान है बेटा प्रोजेक्शन ढूंढना। शॉर्ट में बोलो कॉस ऑफ थीटा के साथ जिसका प्रोजेक्शन उसका मैग्नीट्यूड, करेक्ट करेक्ट, क्योंकि दो वेक्टर्स के बीच में ही होगा, बहुत आसान है। I will take an example, मैं एग्जांपल एक लेता हूं। सपोज बेटा मैं क्वेश्चन यहां पे लेता हूं, ए है I plus J minus K और बी है I minus J plus K, right. देखिए मैं डिफरेंट क्वेश्चंस बेटा यहां पे बनाता हूं। पार्ट फर्स्ट मैं बोलूंगा, चलो यहां पे मैं पार्ट फर्स्ट बोलूंगा, मैं बोलूंगा projection of A on B, projection of A on B. तो मेरा बच्चा मुझे सिंपली बोलेगा सर ए और बी का डॉट करो और नीचे मैग्नीट्यूड ऑफ ए लिखो, नीचे मैग्नीट्यूड ऑफ ए लिखो। सही बात है ना, सही बात है। तो पहला पार्ट बेटा ये बना दिया, डिवाइड में तो because on B, sorry, तो नीचे आएगा मैग्नीट्यूड ऑफ बी। गलती गलती हो गई, हाँ गलती से मिस्टेक। ये देखिए A dot B divided by magnitude of B, तो मैग्नीट्यूड ऑफ बी तो ये देगा, बता दो कितना देगा, मुझे लगता है इतना मैथ्स आता है, root three, one square one square one square, correct. ऊपर इन दोनों का dot, I dot I one देगा, जे डॉट जे वन देगा, लेकिन बीच में माइनस है, के डॉट के बी माइनस वन देगा, करेक्ट। आपका वन और वन गया तो प्रोजेक्शन यहां पे आ गया minus one by root three. Projection negative भी हो सकता है कॉस थीटा की वजह से, आगे मैं वो बात अभी डिस्कस करूंगा। तो ये बेटा आपका पहला आ गया, projection of A on B आ गया, करेक्ट। अच्छा अगर मैं अपने बच्चे को बोलूं पार्ट सेकंड, क्या मैं बोलूंगा projection of B on A, तो मेरा बच्चा तो बहुत इजीली बोलेगा सर ये तो बड़ी बात नहीं है ना, ये तो आएगा ना बी डॉट ए किसके ऊपर, ए के, ए के ऊपर, तो मैग्नीट्यूड इसी का आएगा। सर इस वक्त तो मैग्नीट्यूड ए का निकालना है, हमें लगता है वो भी रूट थ्री आएगा, हमें लगता है वो भी रूट थ्री आएगा ए का भी, और डॉट तो ए डॉट बी भी वही बी डॉट ए बी, वो भी माइनस वन ही आएगा, इसका dot one minus one minus one, sir ये भी तो minus one by root three ही आएगा, करेक्ट।
सही बात है ना? सही बात है ना? अच्छा, अगर मैं अब अपने बच्चे को कुछ इस तरह बोलूं, नजर रखिए, कुछ इस तरह बोलूं, अब वो ध्यान से देखिए। चलो मैं फिर से लिखता हूं यहां पे। तो अभी एक और क्वेश्चन मैं यहां पे लेने जा रहा हूं। अभी आपने देखा कि projection of A on B और बी ऑन ए। देखिए कभी आपका सवाल ऐसे भी बन सकता है, ध्यान से देखिए, आपका होगा projection of A plus B on A minus B. गौर करेगा ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूं, projection of A plus B on A minus B. तो अगर मैं काम करूं, यहां सभी बच्चे गौर से देखें, अगर मैं काम करूं, मैं यहां पे लिख रहा हूं ए प्लस बी का नाम मैं लिख रहा हूं सी, ए प्लस बी का नाम मैंने लिखा सी, और ए माइनस बी का नाम मैंने लिखा डी, राइट। यानी मैंने पहले ए और बी का एडिशन किया, उसके बाद मैंने ए और बी का करना है सब्ट्रैक्शन, करेक्ट। जरा बेटा मेरा सभी बच्चे यहां देखिए, जब मैं इन दोनों का एडिशन करूंगा I will get two I, I plus I, J J cancel, K K cancel, आ गया। अगर मैं दोनों का सब्ट्रैक्शन करूं, ए को सब्ट्रैक्ट बी करना है तो ये माइनस आएगा, आई और आई कटेगा, ये प्लस आएगा तो ये टू जे रहेगा, और ये बेटा माइनस के माइनस के आएगा तो माइनस टू के आएगा, करेक्ट। इतना तो आपको आता है, इतना तो आपको आता है, करेक्ट। अच्छा, तो मेरा क्वेश्चन बनेगा ना, मेरा क्वेश्चन सिंपली बनेगा ना, projection of C on D. क्या ये सभी बच्चों को समझ आ रहा है ये कहां से मैंने लाया? Projection of C on D, because A plus B C है और ये डी है। तो आप सभी बोलेंगे ना सर अब तो ये आसान है, ये तो आएगा सी और डी का dot, because C on D, और डिवाइड में आएगा मैग्नीट्यूड ऑफ डी। बेटा वही बात हो रही है ना, वही बात हो रही है ना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। अच्छा सर नीचे तो मैग्नीट्यूड ऑफ डी आएगा, तो मैग्नीट्यूड ऑफ डी का मतलब सर ये हुआ इसका मैग्नीट्यूड, और सर इसका मैग्नीट्यूड तो आएगा root of two square four आएगा, माइनस टू स्क्वायर भी फोर आएगा, राइट। यहां सर सी और डी का डॉट हमें लेना है, यानी टू आई का dot two J minus two K के साथ रहेगा, सही बात है ना। तो खुद ही बेटा बता दो प्रोजेक्शन अब आपको क्या आएगा, नीचे तो रूट ऑफ एट आएगा, ऊपर यहां टू आई है, यहां आई है ही नहीं तो जीरो आएगा, यहां जे नहीं है, यहां जे है तो जीरो आएगा। शॉर्ट में इन दोनों का जो डॉट आएगा वो जीरो ही आएगा। So finally the value is zero. So what is the projection of A plus B on A minus B, the value zero. तो इससे यह भी साबित हुआ प्रोजेक्शन जो है वो जीरो भी हो सकता है। जो बेटा प्रोजेक्शन है ना, आप यहां देखिए, अगर मैं इस तरह आप बच्चों को बताऊं, आप यहां पे देखिए, ये अगर वेक्टर बी है और ये अगर वेक्टर ए है, करेक्ट। आपने दिखाना है, प्रोजेक्शन दिखानी है ना, तो मैं यहाँ से यहाँ तक ये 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 ध्यान से देखें तो ये मैं ओ एम की बात करूँगा, इस को बी बोलेंगे, इसको ए बोलेंगे, राइट। तो अगर आप बोलेंगे ओ एम, ओ एम किसके बराबर आएगा? ओ एम आएगा बराबर, हाँ जी, ओ एम आएगा बराबर, जब ये एंगल आप लेंगे थीटा तो ओ एम आएगा बराबर magnitude of A cos of theta, right. तो यही है ना आपके पास क्या, this is your projection of A on B. बहुत आसान, projection of A on B, projection of A on B, यही तो हम पढ़ रहे हैं। अब आप सभी बच्चे देखें, ये कॉस थीटा जो है, देखिए मैग्नीट्यूड ऑफ ए तो पॉजिटिव होगा, ये कॉस थीटा पॉजिटिव भी हो सकता है, ये कॉस थीटा नेगेटिव भी हो सकता है, ये कॉस थीटा जीरो भी हो सकता है, राइट। Because ये थीटा यहाँ पे आप देखिए, थीटा का वैल्यू आएगा ना बिटवीन जीरो टू पाई, ये तो पढ़ा आप लोगों ने, angle between the two vectors, correct. अच्छा, बिटवीन जीरो टू पाई आप बेटा जानते हैं ना, तो ये फिगर भी मैंने आपको बहुत बार बताई होगी, जीरो टू पाई का मतलब है ऐसे जाना, तो बीच में पाई बाई टू भी आएगा। ये पहला क्वाड्रेंट में थीटा, ये दूसरे क्वाड्रेंट में थीटा, और जब थीटा यहाँ होगा तो पाई बाई टू पे। तो वही बात है, जब थीटा होगा पहले क्वाड्रेंट में, मतलब जब थीटा is acute, acute का मतलब है फर्स्ट क्वाड्रेंट। जब थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, कॉस थीटा आपका पॉजिटिव आएगा, मैग्नीट्यूड पॉजिटिव होगा ही, अगर ये नल वेक्टर नहीं होगा तो आपका प्रोजेक्शन पॉजिटिव आएगा, राइट। नेगेटिव कब होगा? जब कॉस थीटा नेगेटिव होगा। कॉस थीटा कब नेगेटिव होता है? जब थीटा होगा ऑब्ट्यूज। तो यहाँ पे बोलेंगे थीटा is obtuse. Obtuse कब होगा? जब थीटा होगा सेकंड क्वाड्रेंट में। ये भी आप जानते हैं, समझ आ रही मेरी बात? जब थीटा यहाँ पे होगा तो नेगेटिव आएगा कॉस, जब थीटा यहाँ पे होगा तो पॉजिटिव आएगा cos, add sugar to coffee वैसे भी, और जब कॉस यहाँ पे आएगा तब तो जीरो आएगा ना, तो वही मैंने यहाँ पे बोला when theta is equal to pi by two, सीधे टॉप पे। तो याद रखिएगा जो प्रोजेक्शन है, प्रोजेक्शन पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, और प्रोजेक्शन बेटा जीरो भी हो सकता है, ठीक है। अगर बेटा मैं एक और चीज यहाँ पे आपको दिखाऊं, एक और क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे मैं क्वेश्चन लिखता हूँ, मैं ए वेक्टर लेता हूँ, मैं बी वेक्टर लेता हूँ, ठीक है। मैं ए लेता हूँ, आ, चलो मान के चलते हैं two I plus J minus K, और ये लेते हैं I plus three J plus K, right. तो मैं कुछ क्वेश्चंस बेटा आपको यहाँ पे बोलता हूँ। हाँ, पार्ट फर्स्ट मैं बोलूँगा Projection of A on B. Simple answer आएगा इन दोनों का dot divided by magnitude of B. दूसरा पार्ट मैं बोलूँगा projection of B on A, तो B dot A divided by magnitude of A. Part third में बोलूँगा projection of A plus B on A minus A, A minus B आएगा। पार्ट फोर्थ में बोलूँगा projection of A minus B on A plus B, correct correct. और बेटा पार्ट फिफ्थ में यहाँ पे आपको बोलूं, ये देखिए पार्ट फिफ्थ अगर मैं आपको बोलूं projection of A on B divided by, ऐसे भी कभी सवाल आता है, projection of B on A, projection of A on B divided by projection of B on A. इसका भी आप खास आ, ना बेटा इस्तेमाल करें, because it is a ratio actually. देखो बेटा अगर आप इस तरह देखेंगे आप बोलेंगे सर आपने तो पहले ए ऑन बी बोला, ए ऑन बी का मतलब है A dot B divided by magnitude of A, magnitude of B on B, whole divided by B on A आएगा B dot A divided by magnitude of A, correct. तो अगर आप ए डॉट बी को देखें इसका डिवीजन आएगा मॉड बी और इसको उल्टा करके आएगा mod of A divided by B dot A, correct. तो सभी बच्चे जानते हैं डॉट is commute, तो ए डॉट बी और बी डॉट ए तो कैंसिल आउट होगा, तो फाइनली आपको यहाँ पे mod A by mod B बचा। खुद देखें तो फॉर्मूला भी बन गई ना बहुत आसान, projection of A on B divided by projection of B on A. Projection of A जिसका है पहले तो पहले उसी का मॉड, जिसका यहाँ पे है तो उसी का मॉड, तो mod of A divided by mod of B. And I hope आप सभी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर बहुत इजीली लिख सकते हैं। यहाँ देखिए बहुत इजीली लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं जरा बता दो। मैग्नीट्यूड ऑफ ए अगर देखा जाएगा वो आएगा root of four plus one plus one, और मैग्नीट्यूड ऑफ बी आएगा root of one plus nine plus one, तो आएगा रूट ऑफ एक ही रूट लेंगे सिक्स बाई इलेवन शायद, ये आएगा आपका प्रोजेक्शन। तो ये बेटा एक दो तीन चार पार्ट्स इसके हैं, ये आप खुद करेंगे, ठीक है बेटा। मैं आगे बढ़ता हूँ, ध्यान से देखिए, मैं आगे बढ़ता हूँ बेटा, ध्यान से देखिए। ये बेटा खासकर आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं अब दिखाने जा रहा हूँ। ये देखिए, ये angle between the two vectors, this is vector A, this is vector B, say this is O, this end is B because OB is B and OA is vector A, correct. तो अगर मैं इस तरह बोलूं, आ, यहाँ से परपेंडिकुलर डाल रहा हूँ इस तरह इस तरह, राइट, ये बेटा, तो ये यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है ये ओ एम मैं मानता हूँ, करेक्ट। तो ओ एम आएगा mod of A cos of theta और ये वाला आएगा mod of A sine of theta. इतना तो आप जानते हैं किस तरह आएगा ये, ठीक है। Mod of A cos theta आएगा mod of A sine theta. सही बात है ना बेटा, बहुत आसान है ये। मैं यहाँ पे आपको फिर से बता देता हूँ मैंने क्या बोला। मैं ओ ए की बात कर रहा हूँ, मैं ओ एम की बात कर रहा हूँ, मैं ओ एम की बात कर रहा हूँ, वो आएगा mod of A cos of theta. मैं ए बी की बात कर रहा हूँ, ए एम की बात कर रहा हूँ, ए एम की बात कर रहा हूँ, वो आएगा mod of A sine theta, ठीक है। Because आप जानते हैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, वर्टिकल कंपोनेंट। मैंने ये ट्रायंगल असल में लिया, आप सभी देखें ये वाले ट्रायंगल, ये ओ है, ये एम है, ये ए है, करेक्ट। यहाँ से यहाँ तक की दूरी ए है और ये थीटा है। जब आप साइन थीटा लेंगे, साइन थीटा आएगा A M by A, sine theta आएगा ए एम बाई ए, उसमें ए एम निकालेंगे तो ये आएगा ए साइन थीटा, ए से मतलब magnitude of A, O M आएगा ए कॉस थीटा। कैसे? जब आप कॉस थीटा ट्रायंगल का लेंगे तो उसमें से आप ओ एम निकालेंगे। इतना आपको पता है, ये चीज बेटा आप पहले ही जानते हैं। अब आप ध्यान से देखिए, मैं यहाँ पे बेटा आई I T JEE कुछ पॉइंट्स बताना चाहता हूँ, उस पे आप गौर करेगा, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए पहला पॉइंट आपका होगा vector component of A along B. बेटा ध्यान से देखिएगा मैंने क्या बोला, vector component of A along B, यानी ए वेक्टर का वेक्टर कंपोनेंट, जो ये ए है इसका वेक्टर कंपोनेंट मगर अलोंग बी, अलोंग बी, ठीक है। अलोंग बी का मतलब होता है पैरेलल टू बी, और अगर मैं बोलूँगा परपेंडिकुलर वो अलग आएगा, अलोंग और पैरेलल एक ही बात है, यानी vector component of A parallel to B, ठीक है, यानी इसके पैरेलल में आपको बोलना है। तो सीधी सी बात है ना बेटा, सीधी सी बात है, आप मुझे बता देंगे ना, बहुत आसान है, बहुत आसान है। देखिए पहले हम देखेंगे प्रोजेक्शन, पहले हम देखेंगे projection of A on B क्या आएगा, नजर रखें। पहले हम देखेंगे projection of A on B, correct, projection of A on B, correct. तो पहले इस ए की प्रोजेक्शन बी पे, फिर हमें, लेकिन ये तो हमें खाली देगी एक डिस्टेंस, एक स्केलर हमें चाहिए, लेकिन vector component along B, B के। अब आपको देखना है, देखिए ये तो स्केलर देगा, अब हमें इस बी के अलोंग बी की डायरेक्शन कौन देगा, बी की डायरेक्शन ये बी देगा ना, मगर इसका यूनिट वेक्टर, इसका यूनिट वेक्टर, और यहाँ पे मैं लिखूँगा ना इनटू आएगा डायरेक्शन अलोंग बी। बेटा बात समझना अच्छे से, पहले आएगा projection of A on B, मैं वेक्टर कंपोनेंट ऑफ ए, मैं इस ए का वेक्टर कंपोनेंट बोल रहा हूँ मगर अलोंग बी, तो अलोंग बी मुझे बी की डायरेक्शन चाहिए, वही मैंने लिखा। और बी की डायरेक्शन, किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन कौन देता है, उसका यूनिट वेक्टर, तो यहाँ आएगा इनटू बी कैप, और प्रोजेक्शन पहले मुझे देखना है इसका ए का, ए का प्रोजेक्शन क्या आएगा बी पे, वो ओ से लेकर एम तक है ना, वो ओ से लेकर एम तक है, करेक्ट, वो ओ से लेकर एम तक है। अब आप ही बेटा मुझे बता दो ओ से लेकर एम तक क्या आएगा, magnitude of A cos of theta into आएगा बी कैप, बी कैप, ये आएगा बेटा आपका vector component of A along B. ध्यान से देखिए, ये आपका आंसर, ये बेटा आपका आंसर बहुत important. This is the vector component of A along B, projection of A on B और बी के अलोंग डायरेक्शन। अब आप खुद देखिए, आप इसको बेटा बहुत डिफरेंट फॉर्म्स में लिख सकते हैं। जैसे आप इधर देखिए, अब ये आपकी कैलकुलेशन भी है, किसको क्या पता है। कोई बोलेगा क्या सर मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, लेकिन आपको ये याद अब नहीं रखना, अब आपको ही सीखना है, आपको ही सीखना है, याद नहीं रखना है। कोई बोलेगा क्या सर हम ऐसे लिख सकते हैं, cos of theta B divided by magnitude of B, बिल्कुल लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो ऐसे भी लिख सकते हैं magnitude of A divided by magnitude of B, correct, cos of theta और साथ में बी वेक्टर आएगा, ये भी लिख सकते हैं। कोई बोलेगा सर क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, नजर रखिए, अब लिखने का तरीका डिफरेंट है ना। कोई बोलेगा ये तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए आएगा इनटू आएगा, ये देखिए बेटा ये तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए आएगा, लिखा ये, इनटू आएगा cos of theta, cos of theta because ये ए और बी के बीच में कॉस है तो क्या आएगा, इनका dot divided by magnitude of A magnitude of B. इतना तो आप जानते हैं ये कहां से लाया मैंने, कॉस थीटा की जगह से, और इनटू आएगा B divided by magnitude of B. I hope ये भी आपको समझ आया। तो आप डिफरेंटली बेटा इसको डिजाइन कर सकते हैं ना, क्या sir magnitude of A magnitude of A कटेगा, बिल्कुल कटेगा। तो बता दो यहां से आपको क्या मिलेगा, ये मिलेगा ना A dot B, I mean to say this, B और बी नीचे देखो बेटा क्या आएगा, वो आएगा ना मैग्नीट्यूड ऑफ बी स्क्वायर और साथ में आएगा बी वेक्टर का, चेक करो ये भी आएगा, ये भी आएगा। लेकिन मैं अपने बच्चे को बोलूंगा आप खाली ये चीज याद रखें, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप खाली ये चीज याद रखिए, आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। समझ आ रही है ना मेरी बात? ये this is your vector component along, vector component along B. आपको बात समझ आ रही है? अच्छा, अगर मैं इसी चीज को बेटा एक और पॉइंट आपको यहां पे समझाने की कोशिश करूंगा, this is vector component of A along B, ठीक है। अब एक और बात मैं यहां पे कर रहा हूं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी सीखेगा। नंबर टू, नंबर टू बेटा दूसरा जो है vector component of A, vector component of A perpendicular to B. बेटा this is more important, vector component of A perpendicular to B. आप सभी देखें मैं इस चीज को कैसे बेटा यहां पे लिखूं। ये देखें, ये आपका वेक्टर बी है, ये आपका वेक्टर ए है, करेक्ट। गौर करेगा तो ये आपका ओ एम है, जो एक्चुअली बेटा ये फिगर अभी मैंने बनाई थी ना, O M is the projection of A on B, तो ओ से लेकर एम तक, करेक्ट। तो ओ से लेकर एम तक की दूरी है मॉड ए कॉस थीटा और ये वाला है, अ, mod A sine theta, right. अब आप बेटा ध्यान से देखें मैंने आपको क्या बोला, प्लीज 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 गौर करेगा मैं यहां पे आपको क्या बोल रहा हूं, ठीक है। मैं बोल रहा हूं vector component of A perpendicular to B. बहुत सारे बच्चे इस परपेंडिकुलर की तरफ नहीं देखेंगे, सारे बच्चे ध्यान से देखें मैं आपको क्या बोलूंगा। This is more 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 important, please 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 have a look बेटा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए मैं इस तरह बोलूंगा ना, ए सबस्क्रिप्ट लिखेंगे along B plus A perpendicular to B is equal to A. जरा बेटा इसको देखिए, ये बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नजर रखें। आपको वेक्टर कंपोनेंट ऑफ ए बोलना है perpendicular to B, perpendicular to B, right. देखो बेटा किस तरह ही निकाला जाएगा, अच्छे से देखना, ध्यान से देखना। ये ट्रायंगल मैं यूज कर रहा हूं, पहले मैं ये निकालूंगा this vector, what is this, this is A along B, ये अलोंग बी है मगर ए प्रोजेक्शन वही आएगा ना, यहां से यहां तक, तो projection of A on B आएगा। और अगर मैं वेक्टर निकालूंगा सो this is a, ये है ना ए अलोंग बी, यानी component of A along B, this is component of A along B, component of A along B. ऐसे मुझे बता दो what is this, this is component of A perpendicular to B, this is component of A perpendicular to B. आपको बात समझ आए, this is perpendicular to B, और ये बेटा दोनों का आएगा ना रिजल्टेंट, ये देखिए this is the vector A, वही मैंने बोला this vector plus this vector, this vector plus this vector gives A. वही बेटा मैंने बोला A along B plus A perpendicular to B is equal to A. बस खत्म बात, बस खत्म बात। अब आप देखिए आपको क्या निकालना है, ए यानी component of A, I mean to say component of A perpendicular to B. अगर आपको निकालना होगा तो आएगा ना A minus component of A along B, along B बेटा वही आएगा। जरा सभी बेटा मुझे बता दो, मुझे ये निकालना है तो ये किस तरह आएगा। बस बेटा मेरा हो गया ना, बहुत आसान। जरा बता दो किस तरह है, ये बहुत आसानी के साथ आप बोलेंगे सर ए तो ए ही है, और अभी हम लोगों ने ए अलोंग बी निकाला। What is that A along B? पहले आएगा projection of A on B, what is that, magnitude of A cos of theta, और साथ में आएगा बी कैप। तो ये आपको आएगा component of A perpendicular to B. I hope बेटा आपको ये समझ आ गया। प्लीज अब आप इसको भी डिफरेंटली डिजाइन कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर मैं क्वेश्चन एक यहां पे बनाता हूं, आप गौर करें, मैं क्वेश्चन एक यहां पे पहले बनाता हूं। देखिए मैं क्वेश्चन लिखता हूँ, ए है हमारे पास two i minus j plus k और बी है हमारे पास i plus j plus k, correct. तो बता दो आप सभी बच्चे पहले मुझे मैग्नीट्यूड ऑफ ए कितना आएगा, root of six, magnitude of B कितना आएगा, रूट ऑफ थ्री, सही है ना, सही है ना। अच्छा, ए डॉट बी भी निकाल के रखेंगे, ए डॉट बी कितना आएगा, ए डॉट बी आएगा, दोनों का डॉट आएगा two minus one plus one शायद, I dot I J dot J K dot K बेटा ही आएगा। तो ए डॉट बी आपका बेटा टू आ रहा है। हम निकाल के रखेंगे पहले ही वो चीजें जो हमें चाहिए। अब अगर मैं आपको बोलूंगा, देखिए मैं पार्ट फर्स्ट बोलूंगा, बहुत आसान, क्या मैं बोलूंगा, मैं बोलूंगा, अ, vector component of A along B. तो आप बोलेंगे सर ये तो बहुत आसान अब हमारे लिए है, ये तो बहुत आसान हमारे लिए है। आप बोलेंगे सर ये आएगा magnitude of A cos of theta, तो आएगा, अ, projection of A on B, साथ में बी से डायरेक्शन तो बी कैप आएगा, करेक्ट। सर कॉस थीटा निकालने के लिए अगर मैं यहां पे यूज करूं cos theta, theta is the angle between the two, that is A dot B divided by magnitude of A magnitude B, चलो यहीं पे यूज वो करेंगे, ए डॉट बी तो टू आ गया, मैग्नीट्यूड ऑफ ए आपका आ गया रूट ऑफ सिक्स और ये आ गया रूट ऑफ थ्री, वही आएगा। तो फाइनली अगर देखा जाएगा ये आएगा टू बाई, ये हम लिख सकते हैं root three into root two, तो थ्री थ्री रूट टू कुछ इस तरह आएगा। तो अगर रैशनलाइजेशन करेंगे रूट टू रूट टू तो वो आपको बनेगा रूट टू बाई थ्री। आप कैलकुलेशन खुद भी देखना, ये टू आएगा, two two cancel, root two by three शायद वही आएगा। आप ये बेटा खुद भी देखेंगे, मैंने कॉस थीटा यहाँ पे निकाला, करेक्ट। अब आप सभी बच्चे देखिए कितना आसान है आपके लिए क्वेश्चन को अब सॉल्व करना। देखिए बेटा, अगर मैं बात करूंगा मैग्नीट्यूड ऑफ ए की, वो आएगा रूट ऑफ सिक्स। अगर मैं बात करूंगा कॉस थीटा की, वो आएगा root two divided by three. अगर मैं बात करूंगा बी कैप की, बी कैप आएगा ना, बी कैप आएगा आपका B divided by magnitude of B, correct. तो ये टोटल में आएगा, अ, root of twelve divided by three और साथ में आएगा इनटू, इनटू आएगा बी, बी कितना है बेटा आपका, बी वेक्टर आपके पास है I plus J plus K divided by magnitude of B आएगा आपका रूट ऑफ थ्री, यही आएगा रूट ऑफ थ्री। तो फाइनली अगर देखा जाएगा ये थ्री फोर आएगा यहाँ पे, तो मुझे लगता है ये टू बाई थ्री आएगा टोटल। कैलकुलेशन करिए, थ्री फोर जार रूट में तो फोर, और साथ में आएगा बेटा I plus J plus K, correct. This is simply the vector component of A along B. तो अगर मैं बेटा यहां पे आपको बोलूं, ये देखिए, अगर मैं यहां पे आपको बोलूं नेक्स्ट पार्ट इसका क्या मैं बोलूँगा, हाँ, vector component of A perpendicular to B. तो vector component of A perpendicular to B किसके बराबर होगा? A minus vector component of A along B, correct. ये ए वेक्टर है माइनस, ये तो हम लोगों ने ऑलरेडी निकाला along, what is that, two by three I plus J plus K, isn't it. और आपने बेटा यूज करना है यहाँ पे वेक्टर ए, और अगर हम वेक्टर ए की बात करेंगे, वेक्टर ए हमारे पास है two I minus J plus K, two I minus J plus K, two I minus J plus K, कुछ इस तरह है, इजंट it बेटा? आपको बेटा बात समझ आ रही है ना, बहुत आसान है। ये देखिए, ये आपका बस हो गया बेटा, आप खुद देखिए थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, बता दो क्या आएगा, three times two I minus J plus K minus two times I plus J plus K whole divided by three, तो थ्री टू ज़ा six I minus two I आया ना, minus three J minus two J, यहाँ से, यहाँ से आएगा प्लस थ्री के माइनस आएगा टू के डिवाइडेड बाई थ्री। तो फाइनली क्या आएगा, वन बाई थ्री बाहर निकालेंगे तो अंदर वेक्टर देखेंगे क्या आएगा, ये आएगा आ, थ्री टू, अच्छा ये आएगा आपका फोर आई, ये आएगा minus five J plus K. तो ये आपका आंसर, ये आपका आंसर। क्या बेटा आपको मेरी बात समझ आई अच्छे से? तो मुझे लगता है कि जो आपका आज का लेक्चर था प्रोजेक्शन के ऊपर, प्रोजेक्शन के ऊपर बेटा ये बहुत मुफीद आपके लिए था, ये बहुत कारआमद आपके लिए था। आप अच्छे से सीखेगा कि किस तरह बेटा हम प्रोजेक्शन निकालते हैं, अपनी टेक्स्ट बुक को देखेगा। ट्वेल्थ क्लास के बच्चों की मैं बात कर रहा हूं, वो अपनी टेक्स्ट बुक देखें, वहां पे एक्सरसाइज शायद 10.3 है, उसमें देखेंगे कौन-कौन सा सवाल आपके प्रोजेक्शन पे पूछा गया है, आप वो सवाल अच्छे से करेंगे। I hope आपको बेटा अच्छे से आएगा, ठीक है। तो बाकी इंशाल्लाह मैं कल के लेक्चर में आपको बता देता हूं। आज के लिए इतना ही, खुदा हाफिज, अपना ख्याल रखिए।